अगर आप भी कमर दर्द, घुटनों के दर्द या फिर किसी प्रकार के Jointpain से परेशान हैं तो आज आपको एक ऐसा ऑयल बताऊंगी जिससे रेगुलर मसाज करने पर आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। क्योंकि मैंने खुद इस ऑयल को यूज़ किया है। कुछ टाइम पहले मुझे चिकनगुनिया हो गया था जिसकी वजह से मेरे जॉइंट्स में काफ़ी पेन रहने लगी। तो उस टाइम मेरे फैमिली डॉक्टर ने मुझे इस ऑयल के बारे में बताया, इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बताया और उसी समय हमने सारे इंग्रेडिएंट्स मार्केट से लिए और इसका ऑयल तैयार कर लिया। फिर मैंने रेगुलर इसे यूज़ करना शुरू किया। जैसे जैसे मैंने इसे यूज़ किया, एक हफ्ते के अंदर ही मुझे काफ़ी रिलीफ मिला। तो चलिए इस ऑयल को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले तो हमें कुछ इंग्रेडिएंट्स चाहिए जो आपको लोकल मार्केट से, पंसारी की शॉप से आराम से मिल जाएंगे। आपने यहाँ पर 10 ग्राम लेनी है हल्दी, अम्बा हल्दी आप इसके लिए यूज़ करना। और साथ ही हम लेंगे पीपली, इसे लौंग पेपर भी कहते हैं और ये भी आपको पंसारी की दुकान से इजीली मिल जाएगी। और इसके साथ ही हमें चाहिए कुछ लौंग, इसमें से 12-13 लौंग हमने ऑयल बनाने के लिए यूज़ करने हैं। और साथ में हम लेंगे थोड़ी सी अजवाइन, 10 ग्राम के करीब आपने अजवाइन लेनी है। और इसके साथ हम लेंगे 7 से 8 कलियां लहसुन की। और 10 ग्राम हमें चाहिए दालचीनी, मतलब कि 3 से 4 पीस हो जाएं। और इसे बनाने के लिए हम यहाँ पर तिल का तेल यूज़ करेंगे, आप चाहें तो सरसों का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। अब लहसुन और अजवाइन के अलावा जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं उन्हें एक एक करके हम इमाम दस्ते में डालते हुए पीसते जाएंगे। सबसे पहले मैं दालचीनी को पीस लेती हूँ। ये एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है और पुराने टाइम से ही लोग इसे जोड़ों के दर्द के लिए यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है जो कि गठिए के दर्द में काफ़ी राहत देती है। और अगर जोड़ों में सूजन रहती है तो उसे कम करने में भी ये हमें हेल्प करती है। और ये है अम्बा हल्दी, इसे भी हम पीस लेंगे। अम्बा हल्दी हमें बहुत रिलीफ देती है पेन में क्योंकि इसमें antibacterial, antiviral, anti fungal, anti cancerous and anti inflammatory properties होती हैं जो कि हमारे जोड़ों में सूजन या फिर जोड़ों में किसी प्रकार का दर्द है उससे हमें काफ़ी राहत देती है। और अब पीपली को भी हम पीस लेते हैं। ये भी एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है, इंग्लिश में इसे लौंग पेपर कहा जाता है। इसमें भी एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है जो कि हमारे जोड़ों के दर्द और सूजन को कम करने में हेल्प करती है। अब हम 12-13 लौंग पीस लेंगे। इसमें यूगनोल नामक कंपाउंड पाया जाता है जिसमें एंटीबैक्टीरियल गुण मौजूद होते हैं, इसलिए ये कंपाउंड स्वेलिंग को कम करने में काफ़ी हेल्प करता है। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने पीस लिए हैं। अब ये ऑयल बनाने के लिए रेडी हैं। तो हम अब क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक पैन में हम तिल का तेल डालेंगे और इसे धीमी आंच पर गर्म करने के लिए रख देंगे। यहाँ मैंने तिल का तेल लिया है। तिल का तेल हड्डियों को मजबूत बनाने में बहुत हेल्पफुल होता है। जैसे ही ये थोड़ा सा गर्म हो जाए, इसमें सबसे पहले लहसुन डालेंगे। लहसुन को आयुर्वेद में एक अच्छा दर्द निवारक माना जाता है क्योंकि इसमें मिनरल्स, विटामिन्स, एंटीबैक्टीरियल और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं, जिससे जोड़ों के दर्द और सूजन में काफ़ी रिलीफ मिलता है। लहसुन को हमने गोल्डन ब्राउन कलर होने तक पकाना है और ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। ये अजवाइन है और ये भी जोड़ों के दर्द में काफ़ी राहत देती है। अगर इसके पानी से आप नहाते हो तब भी आपको दर्द में काफ़ी रिलीफ मिलता है।
अब बाकी का सामान हम इसमें एक एक करके डालते जाएंगे। अब लहसुन के बाद हमने जितना भी सामान डाला ना, उसे हमने तीन से चार मिनट से ज़्यादा नहीं पकाना, क्योंकि इससे इसके न्यूट्रिएंट्स नष्ट हो जाते हैं। अब ऑयल इतना गर्म है कि इसमें जितने भी हमने इंग्रेडिएंट्स डाले हैं वो अपने आप अच्छे से इन्फ्यूज़ हो जाएंगे। तो अब हम तीन से चार मिनट के बाद गैस को ऑफ़ कर देते हैं और इस ऑयल को हम ठंडा करने के लिए रख देंगे। इस ऑयल को आप अपने आप ठंडा होने दीजिए। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाए तो इसे आपने कांच के कंटेनर में भर कर रख लेना है। अब इसे एक स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेंगे। अगर आपके पास मसलिन क्लॉथ है तो आप उसकी हेल्प से भी इस ऑयल को छान सकते हैं। अगर आप इसे एयर टाइट कांच के कंटेनर में भर कर रखते हैं तो ये एक दो महीने आराम से चल जाता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इस ऑयल से आप रेगुलर मसाज करेंगे तो आपको जोड़ों के दर्द, कमर दर्द, घुटनों के दर्द में काफ़ी राहत मिलेगी। अगर आपकी फैमिली में किसी को इस तरह की दिक्कत है या फिर आपके फ्रेंड सर्कल में किसी को इस प्रकार की परेशानी है तो आप उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना ताकि उन्हें भी इसका बेनिफिट मिल सके। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर ज़रा सी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर देना।